नंबर 33, ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, आइए देखते हैं। बोलता है कि the point A of a triangle ABC moves parallel to straight line BC, which among the following also move along a straight line parallel to BC। और इस क्वेश्चन का आंसर जो है ये है सेंट्रोइड। कैसे है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, चलिए हम आपको दिखाते हैं, प्रूफ करके दिखाएंगे तो आपको और मजा आएगा। ऐसे आंसर तो याद होगा ही आपको। ए बी सी ये ट्रायंगल हो गया। ये जो सेंट्रोइड है क्या ए मीडियन के ऊपर लाई करेगा? बोलेंगे हाँ लाई करेगा। ए है इसका मिड पॉइंट। अगर हम ए को ट्रांसलेट करके यहाँ पे लेके चले आए, क्या मीडियन मिड पॉइंट जो है BC का चेंज होगा? बोलेंगे नहीं चेंज होगा दोस्त, BC का मिड पॉइंट तो अभी भी ये रहेगा। और जो सेंट्रोइड है वो कहाँ पे लाई करेगा? तो आप बोलेंगे जो सेंट्रोइड जी है ना वो इस तरीके से लाई करेगा कि A G is to G M जो है वो क्या है टू इज टू वन हो जाए। बात समझ में आ गई? ए जी बाई जी एम क्या होगा, टू इज टू वन होगा। कोई बात नहीं। अभी आते हैं सेकंड केस में। सेकंड केस में जो आपका ट्रायंगल है वो हो गया है ऐसे करके, देख पाएंगे अभी आप, A dash B and C हो गया है। इसमें जो सेंट्रोइड होगा कहाँ पे होगा? सेंट्रोइड जो होगा वो ए डैश एम के ऊपर होगा। इसका नाम अगर आप जी डैश रखें, such that A dash G dash by G dash M, A value कितना आ जाएगा टू इज टू वन। अभी जो इधर जो डॉटेड लाइन है ना इसको हम हटा देते हैं क्योंकि उसका काम सेंट्रोइड दिखाना था, आप समझ गए। हाँ जी, ए अगर टू इज टू वन है, इसको भी हटा दिया। आपको एक ट्रायंगल दिख रहा है, कौन सा ट्रायंगल है? In triangle M A dash A. अगर आप जी एंड जी डैश को ज्वाइन करोगे तो ऐसा लग रहा है कि जी जी डैश जो है इक्वल रेशियो में डिवाइड कर रहा है साइड्स को, तो थर्ड साइड के पैरेलल होगा, क्योंकि ए जी बाई जी एम और A dash G dash by G dash M ये इक्वल है टू इज टू वन के। हेंस जी जी डैश जो है ये पैरेलल होगा ए ए डैश के और ए पैरेलल है बी सी के। तो यहाँ से हमें पता चल गया कि वो सेंट्रोइड ही होगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, उम्मीद है आपको ये सॉल्यूशन पसंद आया होगा। अगर कोई Doubt रह जाए आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ लें, और पसंद आए तो शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी करें।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट पीवाईक्यू का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।